Friends NHM स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत एक और Vacancy इसमें यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई। इसमें वेरियस अलग अलग पोस्ट है। इसमें STAFF NURSE के लिए Vacancy यहाँ पे रहेंगी। इसके साथ साथ सी एच ए यानी कि कम्युनिटी हेल्थ असिस्टेंट, तो ये पोस्ट भी है। नर्सिंग की और भी पोस्ट हैं, B S C, G N M और ANM वाले सभी कैंडिडेट्स आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। PHARMACIST के लिए भी यहाँ पे Vacancy आ चुकी है। मेडिकल ऑफिसर ये पोस्ट भी इसमें यहाँ पे रहने वाली है। करीब करीब जो है थ्री एट्टी प्लस पोस्ट पे रिक्रूटमेंट यहाँ पे आया हुआ है। इनमें मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट्स अप्लाई करें और इसके लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना होगा। सबसे पहले आप सभी लोग इसकी यहाँ पे हेडिंग पढ़ें। ये जो वैकेंसीज यहाँ पे जो रिलीज हुई, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है रिक्रूटमेंट नोटिस। तो रिक्रूटमेंट का नोटिस यहाँ पे जो रिलीज हुआ लिखा है office of the chief medical officer of health Hooghly. तो दोस्तों D H F W S Hooghly government of West Bengal के तहत ये रिक्रूटमेंट आया है। N H M, N U H M, fifteen finance commission स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे ये Vacancy यहाँ पे रहेगी। आइए देख लेते हैं कौन-कौन सी पोस्ट है, कितने पद हैं। कुछ पोस्ट इसमें बिना इंटरव्यू, बिना एग्जाम के आप लोगों के यहाँ पे रहेगी। क्वालिफिकेशन के आधार पे आपको इसमें सिलेक्शन दे दिया जाएगा। तो सी एच ई की पोस्ट है कम्युनिटी हेल्थ असिस्टेंट की, इसमें 92 पद यहाँ पे शामिल किए गए। इसमें किसी भी तरीके का एग्जाम नहीं है, ना इंटरव्यू है। क्वालिफिकेशन के आधार पे जो है आपको इसमें ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। एकेडमिक्स में से ही आपका इसमें आप पे सिलेक्शन लिया जाएगा। इसके बाद ANM कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई करें और GNM डिप्लोमा कैंडिडेट्स आप लोग अप्लाई करें। और वेस्ट बंगाल नर्सिंग काउंसिल में आपको रजिस्ट्रेशन चाहिए। एज लिमिट आपको इसमें बता दी गई, सैलरी की जानकारी भी दे दी गई है। इसके बाद मेडिकल ऑफिसर, तो इसमें 58 पोस्ट हैं और एमबीबीएस की डिग्री इसमें आप लोगों से मांगी जा रही। इसके बाद देखिए STAFF NURSE की और भी पोस्ट है, 79 पद हैं। इसमें GNM कैंडिडेट्स आप लोग अप्लाई करें, Bsc Nursing कैंडिडेट्स आप लोग इसमें आवेदन कर दें। और वेस्ट बंगाल नर्सिंग काउंसिल में आपको इसमें रजिस्ट्रेशन भी आपको इसमें आपका चाहिए। एग्जाम नहीं है, किसी भी तरीके का इंटरव्यू आपका इसमें नहीं रहेगा। इसके बाद कम्युनिटी हेल्थ असिस्टेंट और भी पोस्ट है, अलग-अलग प्रोग्राम्स के तहत यहाँ पे Vacancy है। 75 पद है इसमें, ANM और GNM डिप्लोमा कैंडिडेट्स अप्लाई करें और आप लोगों को वेस्ट बंगाल नर्सिंग काउंसिल में आपको रजिस्ट्रेशन भी चाहिए। इसके बाद स्पेशलिस्ट ऑफिसर, यहाँ पे मेडिकल ऑफिसर्स की पोस्ट है, डॉक्टर्स के लिए रिक्रूटमेंट है, तो 12 करीब इनमें यहाँ पे पद यहाँ पे शामिल कर लिए गए। सब में एमबीबीएस की डिग्री आप लोगों से इसमें यहाँ पे मांगी जा रही। इसके बाद देखिए लिखा है STAFF NURSE, तो STAFF NURSE के अलग से पॉलीक्लिनिक्स के अंतर्गत 11 पद हैं। GNM कैंडिडेट्स और Bsc Nursing कैंडिडेट्स अप्लाई करें वेस्ट बंगाल नर्सिंग काउंसिल के रजिस्ट्रेशन के साथ। इसके बाद Lab technician की पोस्ट है, आठ पद है इसमें। एमएलटी कैंडिडेट्स आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो Dmlt कैंडिडेट्स आप लोग इसमें आवेदन करें और वर्किंग नॉलेज जो है आपको थोड़ी बहुत कंप्यूटर की आपको यहाँ पे होना चाहिए। PHARMACIST के लिए एक Vacancy इसमें निकाली गई, बैचलर डिग्री और डिप्लोमा कोर्स, तो बी Pharma और डी Pharma दोनों कैंडिडेट्स आप लोग इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। STAFF NURSE की और भी पोस्ट है, एआरटी सेंटर के अंतर्गत एक पद है। Bsc Nursing कैंडिडेट्स आप लोग जो है इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और registration West Bengal nursing council में आपको यहाँ पे होना चाहिए। क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के इसमें दो पद हैं, इसी फील्ड में आपको यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री और मास्टर डिग्री कैंडिडेट्स आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मल्टी रिहैब वर्कर ये पद भी है, इसमें छः पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। बैचलर डिग्री फिजियोथेरेपी में तो बीपीटी कैंडिडेट्स दो वर्ष के अनुभव के साथ आप लोग इसमें आवेदन कर दें। फैसिलिटी फैसिलिटी कंसल्टेंट तो क्वालिटी मॉनिटरिंग के अंतर्गत एक पोस्ट है एससी में, MBBS, dental, AYUSH, nursing, life science, social science, ये सभी कैंडिडेट्स अगर आपके पास हेल्थ एडमिन में कोर्स है, मास्टर कोर्स है, हेल्थ मैनेजमेंट में एक वर्ष का अनुभव है, आप लोग भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कम्युनिकेशन स्किल आपके इसमें अच्छे होना चाहिए। मेडिकल ऑफिसर की इसमें और भी पोस्ट है जिसमें एमबीबीएस की डिग्री मांगी जा रही, एक पद इसमें शामिल किया गया। इसके बाद आप लोग देखें टीबीएचवी, तो टीबीएचवी के दो पद हैं एसटी कैटेगरी में, ग्रेजुएशन कोर्स इसमें आप लोगों से मांगा जा रहा है। इसमें M S W, L H B, A N M, health worker, ये सभी कैंडिडेट्स भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। Lab technician की एक पोस्ट यहाँ पे अलग से है एससी कैटेगरी में और Dmlt कैंडिडेट्स जो है इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें आपको जो है यहाँ पे एक वर्ष का एक्सपीरियंस भी आपको चाहिए, ये डिज़ायरेबल है, वैसे कंपलसरी नहीं है, सिंपल Dmlt भी है तो भी आप लोग अप्लाई कर दें। S T S senior treatment supervisor, ये पोस्ट भी है, इसमें एक पद है और इसमें जो है आपको ग्रेजुएशन कोर्स चाहिए साइंस में, permanent two wheeler driving licence भी आपको इसमें होना चाहिए और एक्सपीरियंस है या फिर नहीं है, अच्छी बात है, आप लोग आवेदन करें, ये कंपलसरी आपको इसमें आप पे नहीं बोला गया। इसके बाद ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट, तो ये पोस्ट भी है, दो पद है इसमें और ट्वेल्थ क्लास पास हो और ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट का डिप्लोमा कोर्स आपसे मांगा जा रहा, पैरामेडिकल के अंतर्गत ये कोर्स आपके पास हो तो बिल्कुल आप लोग जो है इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये करीब करीब जो है साढ़े तीन सौ से भी ज़्यादा पदों पे ये रिक्रूटमेंट आया है, इसके लिए आपको अप्लाई करना है। आवेदन करने की लास्ट डेट देख लीजिए, लास्ट डेट लिखा है twenty eight of March twenty twenty four, तो अट्ठाईस मार्च आवेदन करने की लास्ट डेट है, आप लोग इसके लिए अप्लाई कर दें। फीस का पेमेंट भी आपको करना होगा, तो सौ से डेढ़ सौ रुपये के बीच आपका फॉर्म ये पूरा फिलअप आपका हो जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों लिखा है no need to send hard copy print out for the submitted online, ठीक है, हार्ड कॉपी और प्रिंट आउट भेजने की आपको ज़रूरत नहीं है, जो भी है आपको ऑनलाइन मोड में ही अपनी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करानी होगी।
बाकी इसमें सारे आपको इंस्ट्रक्शंस दे दिए गए हैं, आप लोग पूरा इंस्ट्रक्शंस को रीड कर लीजिए। और यहाँ पे दोस्तों जो है आपको उसकी वेबसाइट पे दे दी गई है, ऑनलाइन मोड में आपको इसको अप्लाई करना है। और परमानेंट निवासी वेस्ट बंगाल का होना ज़रूरी है और वेस्ट बंगाल की लैंग्वेज जो है लोकल लैंग्वेज वो भी आपको इसमें आना चाहिए। तो अपडेट जो भी था Vacancy का मैंने इसमें आप पे कवर की इन्फॉर्मेशन। और यदि आप लोग इस Vacancy को अप्लाई करना चाहते हैं, क्वालिफिकेशन है तो आवेदन कर दें। वीडियो को आपको यहाँ पे लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे और भी Vacancy की जानकारी मिलती रहेगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.